नमस्कार दोस्तों, मैं हूं abhinav singh और trickशाला में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज स्क्वायर निकालने का बेहतरीन तरीका बताऊंगा, मतलब अनकंडीशनल, कोई कंडीशन नहीं कि ये हो तो ये हो, ये हो तो हो, ऐसे एकदम क्लीन, कोई कंडीशन नहीं, इसको कहीं भी आप अप्लाई कर सकते हो। एक फार्मूला याद रखना, A square two A B B square, ये फार्मूला तो सबने सुना होगा, लेकिन ये एक अलग टाइप में हम इसको लगाएंगे। सबसे पहले राइट साइड मतलब बी स्क्वायर यूज करेंगे, तो छः का स्क्वायर कितना होता है, आप बोलोगे छत्तीस होता है, छत्तीस को सिर्फ छः ही लिखेंगे, तीन को कर लेंगे कैरी, ठीक है, तीन को कर लेंगे कैरी। फिर टू ए बी जो है मतलब छह पंचे तीस दूना साठ है ना, दोनों का गुणा का डबल, तो इसको साठ, साठ में तीन जोड़ेंगे तिरसठ हो जाएगा, तिरसठ का तीन लिखेंगे, फिर छः कैरी कर लेंगे। फिर ए स्क्वायर मतलब पाँच का स्क्वायर पच्चीस छः हो जाएगा इकतीस, थर्टी वन, तो ये हो जाएगा इसका स्क्वायर, ठीक है। इसको देखो, इसकी जरूरत हमेशा पड़ती है, हर एग्जाम में पड़ती है, हमेशा पड़ती है, इसलिए बड़ा ध्यान समझना। फोर्टी टू का स्क्वायर, तो पहले बी के स्क्वायर मतलब दो का स्क्वायर चार, फिर चार दूना आठ दूना सोलह, सोलह का छः लिखेंगे, एक कैरी करेंगे, फिर चार चौके सोलह एक सत्रह, ये हो जाएगा फोर्टी टू का स्क्वायर, ठीक है। आगे समझते हैं, थ्री डिजिट आ जाए तो क्या करेंगे, थ्री डिजिट आ जाए दोस्तों तो इसको दो पार्ट में ऐसे डिवाइड करेंगे, मतलब राइट साइड एक रखेंगे और लेफ्ट साइड दो रखेंगे। जैसे दो को मैंने इधर कर दिया, ग्यारह को उधर कर दिया, और वही चीज एकदम अप्लाई करेंगे जैसे आप इसके पहले किया था। दो का स्क्वायर चार हो जाएगा, फिर टू ए बी मतलब ग्यारह दूना बाईस और बाईस दूना चौवालीस, तो चौवालीस का चार लिखेंगे और चार को कर लेंगे कैरी। फिर ग्यारह ही ग्राम में ग्यारह का स्क्वायर मतलब एक सौ इक्कीस होता है, तो एक सौ इक्कीस में चार जब जोड़ दोगे तो हो जाएगा एक सौ पच्चीस, ये हो गया इसका स्क्वायर। सेम ऐसे इसका ये भी देख लेते हैं। अब देखो इसको दो पार्ट में ऐसे ही डिवाइड करेंगे, चार को इधर कर दिया, तेरह को उधर कर दिया, चार चौके सोलह तो एक कर लेंगे कैरी, फिर तेरह चौका बावन होता है, बावन का डबल एक सौ चार होता है, एक सौ चार में एक जोड़ेंगे तो एक सौ पाँच हो जाएगा और दस हो जाएगा कैरी अपना। फिर तेरह का स्क्वायर होता है one sixty nine, one sixty nine में दस जोड़ोगे तो हो जाएगा वन सेवेंटी नाइन, और यही हमारा हो जाएगा इसका स्क्वायर। और ये दोस्तों आप लोग के लिए है होमवर्क, इसको करके बताओ कि आखिर इसका स्क्वायर क्या होगा कमेंट बॉक्स में। और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना बिल्कुल मत भूलना, शेयर भी करना बिल्कुल मत भूलना। दूसरी चीज़, चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी दबाना तो बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अभी नया नया trickशाला स्टार्ट किया हूँ, इस पर ट्रिकों का भंडार फ्यूचर में बहुत कुछ सिखाने वाला हूँ मैं आपको, तो इसलिए इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और घंटी बिल्कुल दबाना मत भूलना, क्योंकि नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। तो आप trickशाला पे हमेशा बने रहना और आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा।